बिहार सरकार के द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों पर छात्र के हित को देखते हुए सरकार ने कोरोना से बचाव को लेकर इमामगंज के बीएयू ने कोचिंग को बंद करने का फरमान जारी किया। यह फरमान आते ही निजी कोचिंग और कॉलेजों को, कॉलेज जो बंद थे और निजी कोचिंग भी बंद कर दिए गए, जिससे छात्र छात्राओं का गुस्सा चरम पे आ गया। हाथों में बैग और कॉपी किताब पकड़े हुए छात्र छात्राएँ डुमरिया पटना स्टेट हाईवे को जाम कर दिया। दोनों ओर से बसों की कतारें लग गईं और बच्चों ने एक ही सवाल प्रशासन से और सरकार से पूछा कि क्या चुनाव के समय कोरोना नहीं था? चुनाव के जनसभाओं में जो भीड़ उमड़ी, उससे क्या ज़्यादा छात्र छात्राओं से कोरोना फैलने का डर है? इसी को लेकर आक्रोशित छात्र छात्राओं ने पूरे रोड को जाम कर दिया गया, जिसके कारण प्रशासन को आकर बहला फुसलाकर समझाकर फिर भीड़ को हटाना पड़ा। लेकिन सवाल यह उठता है कि बच्चों के जो एग्ज़ाम हैं और दिसंबर और जनवरी में एग्ज़ाम होते हैं, बोर्ड के एग्ज़ाम हैं, अगर कोचिंग संस्थान बंद होता है तो इसका असर सीधे बच्चों के भविष्य पर पड़ता है। सरकार को चाहिए कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए और जो भी गाइडलाइन जारी करना है उसको कठोर करे, लेकिन कोचिंग संस्थानों को बंद न करे। हमार, हमारे चैनल से यही आग्रह है कि बच्चे आक्रोशित न हों और सरकार को भी यह चाहिए कि बच्चों के हित में कोचिंग संस्थानों को खोल दिया जाए और उन्हें पढ़ाई करने का मौका दिया जाए, क्योंकि परीक्षाएँ सर पे है। अभी कई परीक्षाओं के एडमिट कार्ड जारी हो रहे हैं और ऐसे में कोचिंग संस्थानों का बंद करना कहीं लेने के देने न पड़ जाए। ये संयमित छात्र अभी तो आक्रोशित नहीं नज़र आ रहे हैं, लेकिन अगर इसी तरह का रवैया रहा तो कहीं उग्र आंदोलन का रूप न ले ले और सरकार को कहीं दिए गए दिशा निर्देश महंगे न पड़ जाएं। अब देखना यह होगा कि सरकार क्या निर्णय लेती है और यह जो भी निर्णय ले छात्र हित में ले तो बेहतर होगा, क्योंकि छात्रों का भविष्य इन कोचिंग सेंटरों पे लगा रहता है और अगर परीक्षाएं देनी है तो पढ़ाई ज़रूरी है। घरों में उतनी पढ़ाई नहीं होती और सभी ग्रामीण इलाके के छात्र हैं जो कि कोचिंगों पे निर्भर रहते हैं। इसलिए सरकार को चाहिए कि कड़ी दिशा निर्देश के अनुसार लोगों को पढ़ने और बढ़ने का मौका दे।
दिक्कत ना। बस के शीशा में चढ़ दो।